हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जितने भी छात्र 22 फरवरी को, ठीक है, हिंदी का पेपर है, आप सभी के लिए अदम रामबाण साबित होने वाला वीडियो लाए हैं। इसमें सभी प्रश्नों को आपको बताने वाले हैं। इन सभी प्रश्नों को एक बार बस ध्यान से देख लीजिए, सभी प्रश्न आपको समझ में आ जाएगा। और टोटल जितने भी प्रश्न कराएंगे इसमें से टोटल प्रश्न आपके कल के पेपर में आने वाला है, तो इसे आप जरूर देख लीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ से खंड अ के सभी प्रश्न जितने भी हैं सभी प्रश्न आपको बताने वाले हैं, तो यहाँ पे आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सभी प्रश्न आपका कम से कम 20 मिनट में सभी प्रश्न आपको रिवीजन कराने वाले हैं, तो 20 मिनट तक इस वीडियो को सिर्फ केवल आप देख लीजिए। आपका पहला नंबर का सवाल है कि झूठा सच किस विधा की रचना है। तो आप फ्रेंड्स बता सकते हैं कि झूठा सच जो है किस विधा की रचना है। तो झूठा सच एक प्रकार की उपन्यास है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि झूठा सच एक उपन्यास है, ठीक है। अगला सवाल, अनंत आकाश की रचना है। तो अनंत जो आकाश है ये किसकी रचना है? तो ये है जयप्रकाश भारती का। तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि अनंत आकाश के रचनाकार कौन है, तो जयप्रकाश भारती जी हैं, ठीक है। अगला तीसरा नंबर कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। आपको कथन सही जो है उसे बताना है। जैसे ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के आंसर दीजिएगा कि गुनाहों के देवता के रचनाकार मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं, ठीक है। इसके अलावा भारतेंदु हरिश्चंद्र आलोचना साहित्य के जनक माने जाते हैं। गेहूं और गुलाब निबंध के लेखक राम वृक्ष बेनीपुरी हैं, या ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से निबंध के लेखक जयप्रकाश भारती हैं, ठीक है। इसमें से बताना है कि कौन सा कथन सही है। तो गेहूं और गुलाब निबंध के लेखक राम वृक्ष बेनीपुरी हैं, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए चौथा नंबर का कि पंचांग दर्शन के रचनाकार कौन है, यानी कि पंचांग दर्शा दर्शन जो है इसके रचनाकार कौन है। देखिए आप ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका। देखिए पंचांग दर्शन है ना यहाँ पे, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा पंचांग दर्शन के रचनाकार मथुरा नाथ शुक्ल जी हैं, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इस प्रश्न को याद रखिए, ठीक है। अगला देखिए शारंगधर रचनाकार हैं, तो शारंगधर जो रचनाकार है किसके हैं, तो देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, हमीर रासो, ठीक है। सारंगधर जो है इसके रचनाकार कौन है, तो हमीर रासो जी सारंगधर रचनाकार हैं, ठीक है।
छठवां नंबर देखिए, छायावाद युग की प्रमुख प्रवृत्तियाँ कौन सी है? तो छायावाद युग है, इसकी प्रमुख जो प्रवृत्तियाँ देखी जाए तो श्रृंगार और प्रेमवाद, ये छायावाद युग की प्रमुख प्रवृत्तियों के अंतर्गत आता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि छायावाद युग की प्रमुख प्रवृत्तियाँ कौन सी है, तो श्रृंगार और प्रेमवाद। फ्रेंड्स, जितने भी प्रश्न बता रहे हैं सिर्फ एक बार देख लीजिए, आपके सामने जब ये प्रश्न आएगा तो आप उसका आंसर स्वयं लगा सकते हैं, ठीक है। सातवां नंबर देखिए, निम्नलिखित में से शुक्लोत्तर युग के लेखक कौन से हैं? तो आपको शुक्लोत्तर युग के लेखक बताना है। तो वासुदेव शरण अग्रवाल जी हैं, ये आपके शुक्लोत्तर युग के लेखक हैं। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही रहेगा। साकेत किस युग की रचना है? आपको बताना है कि जो साकेत है ये किस युग की रचना मानी जाती है, तो ये आपकी द्विवेदी युग की मानी जाती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि साकेत किस युग की रचना है, तो द्विवेदी युग की है। अगला प्रश्न देखिए नौ नंबर का जो है, भारत दुर्दशा किस विधा की रचना है? आपको बताना है कि भारत दुर्दशा जो है किस विधा की रचना है, तो ये एक एकांकी है। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। सभी प्रश्न को आप जरूर देखिए, एक भी प्रश्न छोड़ के मत जाइएगा फ्रेंड्स, आपको कम समय में ज़्यादा प्रश्न करवाने वाले हैं। टोटल आपको हम बता दें कि 140 क्वेश्चन टोटल कराएंगे, ठीक है, 140 क्वेश्चन टोटल कराएंगे और मात्र 20 से आधे घंटा के बीच में सभी क्वेश्चन करा देंगे और इसी क्वेश्चन में से कल के पेपर में आपको प्रश्न देखने के लिए मिलेगा। देखिए दसवां नंबर, बिहारी किस युग के कवि हैं? तो आपको बिहारी जी के बारे में बताना है कि बिहारी जो है किस युग के कवि हैं, ये आपके रीतिकाल के कवि हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए ग्यारह नंबर का कि नाना वाहन नाना वेशा बिहसे शिव समाज निज देखा, को मुखहीन विपुल मुख काहू बिन पद कर को बाहु बाहु। उपर्युक्त पंक्ति में कौन सा रस है? इसमें रस आपको बताना है कि इसमें कौन सा रस है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे इस वाक्य को जब पढ़ेंगे तो इसमें जो आपको रस मिलेगा वह मिलेगा आपका हास्य रस। कौन सा रस मिलेगा इसमें? हास्य रस। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अगला क्या है आपका कि यहीं कहीं पर बिखर गई वह भग्न विजय माला सी, उपयुक्त में कौन सा अलंकार है? तो इसे याद रखिएगा कि यहीं कहीं पर बिखर गई वह भग्न विजय माला सी में जो अलंकार है आपका उत्प्रेक्षा अलंकार है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है कि रोला किस प्रकार का छंद माना जाता है? तो आप सभी को पता है कि रोला एक सममात्रिक छंद माना जाता है। इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि रोला किस प्रकार का छंद है, तो आपका सममात्रिक छंद है, इसे याद रखिएगा। चौदहवां नंबर का सवाल देखिए कि निर्जन शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? तो आपको बताना है कि जो निर्जन है इसमें किस प्रकार का उपसर्ग है। तो निर्जन में आपको क्या है, निर है। क्या है? देखिए निर्जन, तो निर है उपसर्ग, तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला देखिए कि धनुष का पर्यायवाची शब्द आपको बताना है कि इन सभी जो ऑप्शन दिया है इसमें से धनुष का पर्यायवाची शब्द है तो ये है आपका कोदंड। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि धनुष का पर्यायवाची शब्द जो है क्या है? कोदंड है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, भलाई शब्द में कौन सा प्रत्यय है? प्रत्यय जो वाक्य के जो शब्द दिया रहता है उसके लास्ट में जो शब्द जुड़ता है वही प्रत्यय कहलाता है। तो भलाई शब्द में जो कौन सा प्रत्यय है, तो ई प्रत्यय है ना, तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि भलाई शब्द में क्या जुड़ा है आपका? ई जुड़ा है, तो यहाँ पे ई होगा। सत्रह नंबर देखिए, खट दर्शन में कौन सा समास है? आपको समास बताना है कि खट दर्शन में कौन सा समास है, तो इसे याद रखिएगा, खट दर्शन में आपका तत्पुरुष समास है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। अब देखिए यहाँ पे देखते हैं अगले नंबर के सवाल को कि मतिभी शब्द का विभक्ति और वचन बताना है। तो आप यहाँ पे भी ध्यान रखिएगा कि मतिभी शब्द का विभक्ति और वचन क्या होगा। तो इसमें जो मतिभी होता है इसमें आपका विभक्ति जो होता है तृतीय विभक्ति होता है, बहुवचन रूप होता है। सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला उन्नीस नंबर देखिए, हरयत्र शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? आपको संधि विच्छेद करना है। तो हरियत्र में जो होता है हरि प्लस अत्र आता है, इसमें जब संधि विच्छेद करेंगे तो हरि प्लस अत्र आता है, इसका संधि संधि विच्छेद जो होगा हरि प्लस अत्र, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। लास्ट इसमें का बीस वाला को बीस नंबर का क्वेश्चन देखिए कि पटिष्यत धातु का पुरुष एवं वचन बताना है। तो पटिष्यत में जो होता है आपका मध्यम पुरुष होता है और बहुवचन रूप होता है, यानी पटिष्यत में आपको पुरुष वचन बताना है, तो इसमें मध्यम पुरुष है बहुवचन रूप है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए यहाँ पे बीस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। चलिए अगले नंबर के क्वेश्चनों को देखते हैं। देखिए अगला नंबर अब सवाल फिर स्टार्ट होता है। आपको 20 क्वेश्चन करा दिए हैं, 20 के बाद आना चाहिए 21, लेकिन यहाँ एक से स्टार्ट है तो 20 के बाद आप जोड़ते चले जाएगा 21 22, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हंस पत्रिका के प्रथम संपादक किसे माना जाता है? तो हंस पत्रिका के जो प्रथम संपादक, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, प्रथम संपादक कौन माना जाता है? तो मुंशी प्रेमचंद्र जी को माना जाता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए आपका क्या है कि शुक्ल युग के प्रसिद्ध उपन्यासकारक कौन है? तो शुक्ल युग के जो प्रसिद्ध उपन्यासकारक है आपके भगवत चरण वर्मा जी हैं, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है? तो आप सभी को पता है कि ये एक आत्मकथा है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, चेखो एक इंटरव्यू के लेखक कौन है? देखिए यहाँ पे लिखा है चेखो एक इंटरव्यू के जो लेखक है कौन है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं, तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही होगा।
पांचवा देखिए, ध्रुव स्वामिनी नाटक के रचनाकार कौन है? तो आप सभी को पता है कि ध्रुव स्वामिनी नाटक के जो रचनाकार है जयशंकर प्रसाद जी हैं। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। छठवां नंबर देखिए कि रीतिकाल की रचना है, यानी कि रीतिकाल की रचना इसमें किसको माना जाता है? तो देखिए आपका छठवां नंबर का जो सही जवाब होगा कि रीतिकाल की जो रचना माना जाता है रामचंद्रिका को माना जाता है। तो इसका सही देखिए रामचंद्रिका यहाँ पे लिखा है, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए आपका सत्रह नंबर का, सत्रह करें सत्रहवां नंबर, सात नंबर का जो सवाल है कि तार सप्तक का प्रकाशक वर्ग किस वर्ष को माना जाता है? तो तार सप्तक का जो प्रकाशक वर्ष है उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी का जो समय होता है उसे तार सप्तक का प्रकाश वर्ष कहा जाता है। इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा और उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी, ठीक है। तो तार सप्तक का प्रकाशक वर्ष क्या माना जाता है, उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी। आठवां देखिए लोकायतन के रचनाकार आपको बताना है कि लोकायतन के रचनाकार कौन है। देखिए ये इसके जो लोकात लोका लोकायतन के रचनाकार जो है आपके सुमित्रानंद पंत जी हैं। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए बहुरी अकेला के रचनाकार कौन है। इन प्रश्नों को आप एक बार जरूर ध्यान दे लीजिएगा कि बहुरी अकेला के जो रचनाकार है कौन है। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा अशोक वाजपेयी जी, यानी बहुरी अकेला के रचनाकार जो है अशोक वाजपेयी जी है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए कि रीतिकाल की किस अवधि में माना जाता है, यानी कि रीतिकाल की अवधि आपको बताना है कि कब से कब तक माना जाता है। तो रीतिकाल की जो समय अवधि माना जाता है सोलह सौ तिरालीस ईस्वी से लेके अठारह सौ तिरालीस ईस्वी के जो बीच का समय होता है रीतिकाल की समय अवधि माना जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। देखिए आपका ग्यारह नंबर का जो सवाल है कि हास्य रस का स्थायी भाव, तो हास्य रस का स्थायी भाव क्या होता है, हास्य होता है। इसके सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला बारह नंबर का जो सवाल है, जहां पर उपमेय की किसी उपमान से गुण धर्म के आधार पर समानता की जाए वहाँ अलंकार होता है। तो वहाँ पे आपको बताना कौन सा अलंकार होता है, तो वहाँ पे होता है आपका रूपक अलंकार। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि जहाँ पर उपमेय की किसी उपमान से गुण धर्म के आधार पर समानता की जाए वहाँ अलंकार जो होता है रूपक अलंकार होता है। रोला छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती है? तो रोला छंद के प्रत्येक चरण में जो आपकी मात्राएं होती है चौबीस मात्राएं होती है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अनुग्रह शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, तो उपसर्ग मतलब होता है कि यहाँ प्रारंभ में कौन सा शब्द जुड़ा है, तो अनु शब्द जुड़ा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि अनुग्रह शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग क्या है, सी वाला ऑप्शन सही है। फ्रेंड्स जितने भी प्रश्न करा रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर देखिए, एक सेकंड के लिए भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। यही सब प्रश्न आपके कल के पेपर में देखने के लिए मिलेगा। आपके लिए इतना रात को मेहनत करके वीडियो बना रहे हैं तो आप इसे जरूर आप एक बार देख लीजिए।
देखिए आई प्रत्यय जोड़कर कौन सा शब्द बनाया जा सकता है? तो आई का मतलब होता है कि किसी शब्द के अंत में यदि कोई शब्द जोड़ के बनाया है तो उसे आई मतलब प्रत्यय कहते हैं। जैसे महानता में देखिए आई नहीं जुड़ा है, लिखाई में देखिए आई जुड़ा है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि प्रत्यय किसमें जुड़ा है, तो आपका बी वाला में जुड़ा है, यानी लिखाई में जुड़ा है। पंचवटी में कौन सा समास है? तो आपको बताना है कि पंचवटी जो होता है पांच वटों का समूह, यहाँ पे जब संख्या का बात होने लगता है तो वहाँ पे द्विगु समास होता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आपको बताना है कि सूरज का तत्सम क्या होता है? तो सूरज का आप सभी को पता है कि सूर्य होता है। तत्सम का मतलब होता है कि शुद्ध रूप, तो सूरज का शुद्ध रूप क्या होता है? सूर्य होता है ना, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अठारह नंबर के सवाल देखिए आपको क्या है कि स्वागतम का संधि विच्छेद करेंगे तो आप सभी को पता है कि सुधन आगतम होता है। क्या होता है? स्वागतम का सुधन आगतम होता है। तो देखिए यहाँ पे आपका सुधन आगतम है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि स्वागतम में जो संधि विच्छेद करेंगे सु प्लस आगतम होता है। उन्नीस नंबर का सवाल देखिए, फलात शब्द की विभक्ति में वचन बताना है कि फलात शब्द की विभक्ति में वचन क्या है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? पंचमी विभक्ति और एक वचन रूप होता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही होगा। अब देखिए अगला नंबर जो बीसवां नंबर का है कि हस्ती शब्द का पुरुष बताना है और वचन बताना है। तो हस्ती जो होता है इसमें जो पुरुष होता है प्रथम पुरुष होता है, एक वचन रूप होता है, तो प्रथम पुरुष एक वचन रूप, तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा। चलिए अगले नंबर के प्रश्नों को देखते हैं। अगला प्रश्न को आप याद कर लीजिएगा कि रस मीमांसा के लेखक कौन है। तो आप सभी को पता है कि रस मीमांसा के जो लेखक है रामचंद्र शुक्ल जी हैं, तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए दूसरा नंबर का जो सवाल है, तितली तितली जो है कृति की विधा है, यानी तितली क्या है आपको बताना है। तो आप सभी को पता है कि तितली एक उपन्यास है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद लेखक हैं, यानी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसमें जो ऑप्शन दिया है इसमें से किसके लेखक हैं आपको बताना है। तो देखिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है गांधी जी की देन के लेखक है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चौथा नंबर साहित्य और कला रचना है, यानी आपको बताना है साहित्य और कला किसकी रचना है, तो भगवत शरण उपाध्याय की है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। शुक्लोत्तर युग के लेखक आपको बताना है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा शुक्लोत्तर युग के लेखक के बारे में पूछा है, तो इसके लेखक कौन है, तो आपका है चतुर्सेन शास्त्री जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि शुक्लोत्तर युग के लेखक चतुर्सेन शास्त्री जी हैं। अगला देखिए कि रीतिकालीन कवि कौन है, आपको रीतिकालीन कवि बताना है। तो यहाँ पे रीतिकालीन जो कवि माने जाते हैं पद्माकर जी माने जाते हैं, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है। ठीक है, अगला प्रश्न सातवां नंबर का देखिए कि छत्रसाल दशक के रचयिता कौन है, यानी छत्रसाल दशक के रचयिता के बारे में बताना है आपको। तो इसकी कौन है, तो भूषण जी हैं, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, जितने भी प्रश्न आपको करा रहे हैं दोबारा, ये प्रश्न आपको दो तीन दिन से कई बार रिपीट करा रहे हैं, बस आपको एक फास्ट ट्रैक रिवीजन की तरह करा रहे हैं, जिससे आप प्रश्न को सिर्फ एक बार देख रहे हैं तो आपके सामने प्रश्न कल के पेपर में देखने के लिए मिले तो तुरंत आप उसका सही से जवाब दे सके। ठीक है, तो एक प्रकार से आपको रिवीजन करा रहे हैं। ठीक है, जितने भी प्रश्न करा रहे हैं उसका ये रिवीजन समझ लीजिए है आपका। आठवां नंबर के देखिए कि तार सप्तक के संपादक कौन है, तो तार सप्तक के जो संपादक है सच्चिदानंद हीरानंद वास्य मतलब अज्ञेय जी हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि तार सप्तक के जो संपादन है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी हैं। अगला है सुमित्रानंद पंत की रचना है। <clears throat> इसमें सुमित्रानंद पंत की रचना बताना है कि आपको सुमित्रानंद पंत की रचना क्या है, तो युगवाणी जो है सुमित्रानंद पंत की रचना है। अगला देखिए स्मृति की रेखाएं साहित्य की विधा है, तो आपको बताना है कि स्मृति की जो रेखाएं हैं साहित्य की कौन सी विधा है, तो ये एक संस्मरण है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए करुण रस का अस्थायी भाव बताना है, तो करुण रस का अस्थायी भाव जो होता है शोक होता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आप भय मत लगाइएगा, करुण रस का जो अस्थायी भाव होता है शोक होता है, तो आप शोक को लगाइएगा। ठीक है, पीपर पात सरिस मंडोला में अलंकार आपको बताना है कि पीपर पात सरिस मंडोला में जो है तो उप, कौन सा अलंकार है, तो इसमें जो है उपमा अलंकार है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आपका जो है कि सूनी केवट के बैन प्रेम लपेटे अटपटे बिसरे करुणा अयन चितई जानकी लखन तनु, उपयुक्त पंक्ति में आपको छंद बताना है कि इसमें छंद कौन सा है, तो इसमें जो छंद है आपका सोरठा है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसे याद भी रखिएगा, जब ये वाला वाक्य आपको नजर आए तो इसमें समझ लीजिएगा सोरठा आपका है। अनुचर शब्द में उपसर्ग है, तो अनु क्या है, इसमें उपसर्ग है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि अनुचर शब्द में जो उपसर्ग है आपका अनु है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए पंद्रह नंबर का है कि प्रत्येक के प्रकार आपको बताना है, तो आप सभी को पता है कि प्रत्येक के टोटल दो प्रकार होते हैं, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। वेद पुराण में समास बताना है, तो आपको बार बार बता रहे हैं, जब इसमें इस प्रकार से हलंत रहे तो वहाँ पे हमेशा द्विगु द्वंद्व समास होता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि वेद पुराण में समास द्वंद्व समास है। इसके अलावा आपसे लाभ हानि पूछे कि लाभ हानि में कौन सा समास है, तो आपका द्वंद्व समास ही है। अगला प्रश्न देखिए सत्रह नंबर का कि प्रमोद शब्द का तत्सम रूप बताना है आपको। प्रमोद शब्द का तत्सम रूप का मतलब होता है कि शुद्ध रूप आपको बताना है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अट्ठारह नंबर के देखिए इत्यादि में संधि आपको बताना है कि इत्यादि में संधि कौन सा होगा। तो आपको बताएं कि जब आधा त होता है तो वहाँ पे जो आपका संधि होता है यण संधि होता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। उन्नीस नंबर का सवाल देखिए कि फलेन शब्द का वचन बताना और विभक्ति बताना है इसमें कि फलेन शब्द का जो वचन एवं विभक्ति इसमें से कौन सा है। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब देखिए आपका क्या हो जाएगा, तो इसका सही जवाब होगा आपका कि एक वचन तृतीय विभक्ति है, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। बीसवां नंबर का देखिए कि अपठम धातु का वचन एवं पुरुष बताना है कि अपठ अपठम जो धातु इसमें वचन कौन सा है, पुरुष कौन सा है। तो इसमें जो है एक वचन और उत्तम पुरुष है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए आपका अगला नंबर का जो सवाल है कि शुक्ल युग का नामकरण किस विद्वान के नाम पर किया गया था। तो आप सभी को पता है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के नाम पर किया गया था। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। सेवा सदन उपन्यास के लेखक कौन है? तो आप सभी को पता है कि सेवा सदन उपन्यास के जो लेखक है प्रेमचंद्र जी हैं। तो इसका सही जवाब सी, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, शुक्ल युग के नाटककार निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है। आपको बताना है कि इसमें से नाटककार इनमें से कौन सा नहीं है जो शुक्ल युग के नहीं है। तो ये है आपका डी वाला ऑप्शन सही, भारतेंदु हरिश्चंद्र। यानी शुक्ल युग के जो नाटककार भारतेंदु हरिश्चंद्र जी नहीं है। अगला देखिए आपका जो चौथा नंबर का सवाल है कि प्रसिद्ध आत्मकथा क्या भूलूं क्या याद करूं के लेखक कौन है। देखिए इसके जो लेखक हैं हरिवंश राय बच्चन जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आपके सामने अगला नंबर का जो सवाल है, निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध यात्रा साहित्यकारक है, आपको बताना है। तो देखिए राहुल जो सांकृत्यायन है ये आपके क्या है कि एक प्रसिद्ध यात्रा साहित्यकारक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, रीतिकाल के वीर रस के प्रसिद्ध कवि कौन है। तो वीर रस के आपके प्रसिद्ध कवि जो बताना है तो कौन है, तो ये है आपके भूषण जी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। रामचंद्रिका के रचनाकार कौन है, तो ये प्रश्न आपको कई बार कता करा चुके हैं कि रामचंद्रिका के जो रचनाकार हैं कौन है, तो आपके कौन है, तो केशवदास जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर देखिए, आठवां नंबर के प्रिय प्रवास के आ, किसकी रचना है, यानी प्रिय प्रवास किसकी रचना है, तो आप सभी को पता है कि प्रिय प्रवास जो है अयोध्या सिंह उपाध्याय और यहोद की है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए नौ नंबर का सवाल इसमें क्या है कि राम की शक्ति पूजा के रचनाकार कौन है, कि राम की शक्ति का पूजा के रचनाकार जो है आपके सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। राम की शक्ति का पूजा के जो रचनाकार है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं। अगला प्रश्न जो है, निम्नलिखित में से कौन प्रगतिवादी युग के कवि नहीं है, यानी प्रगतिवादी युग के कवि के बारे में आपको बताना है कि जो प्रगतिवादी युग के कवि नहीं है तो ये है आपके भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। हास्य रस का स्थायी भाव जो होता है, हास होता है तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। मनहु मानो जनु जानो आदि वाचक शब्द किस अलंकार में आता है? तो आप सभी को ये प्रश्न तो कई बार बताया है कि जिसमें आपको मनहु मानो जनु जानो शब्द आता है तो उसे उत्प्रेक्षा अलंकार कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए तेरह नंबर का कि लिखकर लोहित लेख डूब गया दिन मणि आहा, व्योम सिंधु सखी देख तारक बुद्ध बुद्ध दे रहा है। प्रयुक्त में छंद आपको बताना है कि इसमें छंद कौन सा है। तो देखिए यहाँ पे जो आप देखेंगे छंद तो इसमें सोरठा ही है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर देखिए कि उप उपसर्ग से बना शब्द नहीं है। तो देखिए उप उप जो है तो उपदेश से बनता है, ऊपर ये नहीं उपना उपनाम बनता उपवन बनता है, जबकि ऊपर जो है तो उप उपसर्ग से नहीं बनता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसलिए कि यहाँ पे नहीं पूछा तो नहीं में ऊपर आ जाएगा। दैनिक शब्द किस प्रकार किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, यानी दैनिक को बताना है कि कौन सा प्रत्यय प्रयोग किया गया है। तो इसमें दैनिक यानी लास्ट में क्या आ रहा है आपका इक आ रहा है, तो इसमें कौन सा प्रत्यय है? तो ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ए मतलब एक प्रत्यय है इसमें, ठीक है। अब देखिए आपके सामने सोलह नंबर का है त्रिवेणी में कौन सा समास है, तो आपको बताते हैं कि जब कोई शब्द दिया रहता है उसमें समास पूछता है तो पहला यदि संख्या होता है तो हमेशा वहाँ पे द्विगु समास होता है। कौन सा? द्विगु। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि त्रिवेणी में द्विगु समास है। इसके अलावा तिरंगा पूछ दे, चौराहा पूछे कि इसमें कौन सा समास है, तो आप बताइए कि द्विगु समास है, ठीक है। अगला देखिए कि निम्नलिखित में से गंगा का पर्यायवाची नहीं है। आपको गंगा का पर्यायवाची जो इसमें से नहीं है उसे बताना है। तो आप सभी को पता है कि गंगा का जो पर्यायवाची नहीं है कालिंदी नहीं है, जबकि इसके अलावा भागीरथी हुआ, सुरसरिता हुआ, देवनदी हुआ, ये गंगा का पर्यायवाची होते हैं। इत्यादि का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो इति धन आदि जहाँ पे लिखा होगा वही इसकी संधि विच्छेद होगा। तो देखिए इति धन आदि जो होता है इत्यादि का संधि विच्छेद सही से माना जाता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला उन्नीस नंबर का देखिएगा, फल शब्द का तृतीय विभक्ति बहुवचन रूप क्या होगा? तो फल शब्द का जो तृतीय विभक्ति बहुवचन रूप होता है वो होता है फलह होता है। देखिए फलह, तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला बीसवां नंबर का देखिए कि हस्तु धातु रूप का वचन पुरुष आपको बताना है कि हस्तु जो है, जो धातु दिया है वचन और पुरुष के बारे में बताना है कि इसमें क्या होगा। तो इसमें एक वचन और प्रथम पुरुष आता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है।
देखिए आपके अगले सेट के सभी इंपॉर्टेंट सवाल स्टार्ट होते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपके चिंतामणि के पहले प्रश्न है कि चिंतामणि के रचयिता कौन है। तो आप सभी को पता है कि जयशंकर, सॉरी दोस्तों, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी है जो चिंतामणि के रचयिता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। पंच परमेश्वर कहानी के लेखक कौन है? तो पंच परमेश्वर कहानी के जो लेखक है मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जयशंकर प्रसाद का नाटक नहीं है वो उसको बताना है। तो लहरों के जो राजहंस है जयशंकर प्रसाद की रचना नहीं है, जबकि इसके अलावा ध्रुव स्वामिनी हुआ, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त जो होता है जयशंकर प्रसाद की रचना है। ठीक है, चौथा नंबर का सवाल देखिए कि शेखर एक जीवनी उपन्यास के लेखक है, यानी कि शेखर एक जीवनी जो है उपन्यास के लेखक कौन है? तो ये है आपके अज्ञेय जी हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अपनी खबर आत्मकथा के लेखक आपको बताना है कि अपनी खबर आत्मकथा के जो लेखक है कौन है? तो पांडे बेचन शर्मा उग्र की है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है कि भूषण किस युग के कवि माने जाते हैं? तो भूषण के बारे में अभी आपको बताए थे कि भूषण जो होते हैं आपके रीतिकालीन कवि है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ललित ललाम रचना है, यानी कि ललित ललाम कौन, किसकी रचना है? तो ये है आपके ललित ललाम जो है आपके मतिराम की है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आठवां नंबर का कि यशोधरा जो है रचना है, यानी यशोधरा के बारे में बताना है कि यशोधरा किसकी रचना है? तो ये है मैथिली शरण गुप्त जी का रचना है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि यशोधरा जो है मैथिली शरण गुप्त जी की रचना है। अगला है कि आंगन के पार द्वार, इसको जरूर याद रखिए कि आंगन के पार द्वार जो है इसके रचयिता कौन है? तो ये है आपके अज्ञेय जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि आंगन के जो पार द्वार है इसके रचयिता अज्ञेय जी हैं। दसवां की दीप शिखा काव्य संग्रह रचना है, यानी दीप शिखा के बारे में बताएं तो आप सभी को पता है कि दीप शिखा जो है महादेवी वर्मा की रचना है। तो देखिए यहाँ पे ए वाला ऑप्शन ही सही हो जाएगा कि दीप शिखा जो है महादेवी वर्मा की रचना है। अगला देखिए करुण रस का स्थायी भाव, तो आप सभी को पता है कि कई बार प्रश्न में ये रिपीट भी हो चुका है कि करुण रस का जो अस्थायी भाव होता है तो शोक होता है, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला है कि चरण कमल बंधु हरिराई में कौन सा अलंकार आपको बताना है कि इसमें कौन सा अलंकार है। तो इसमें जो है चरण कमल बंधु हरिराई में रूपक अलंकार है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला नंबर देखिए आपका तेरह नंबर है। इस सवाल को भी आप जरूर ध्यान दीजिएगा कि यह सममात्रिक छंद, तो आप सभी को पता है कि सममात्रिक छंद जो होता है रोला में आता है। अभी इस पे प्रश्न कराए हैं कि सममात्रिक छंद इसमें चार चरण होते हैं, प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं होती हैं और ग्यारह तेरह मात्राओं पर यति आती है। लक्ष्य किस छंद का है? तो सिर्फ आप यहीं से पकड़ के इसका आंसर दे सकते थे।
तो क्या है आपका रोला है, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, पर्यावरण शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, तो पर्यावरण पर्यावरण शब्द में जो प्रयुक्त उपसर्ग है परि है। क्या है? परिधन आवरण होता है, तो इसमें परि शब्द जुड़ा है, तो इसमें ऑप्शन सही सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि पर्यावरण में जो होता है आपका जो उपसर्ग जुड़ा होता है परि जुड़ा होता है। अगला देखिए, महानता में किस प्रकार का प्रत्यय है, तो यहाँ पे ता जुड़ा गया है, तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि महानता शब्द में जो आपका प्रत्यय है ता प्रत्यय है। ठीक है, अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए सोलह नंबर का है कि सुख दुख में समास आपको बताना है, तो सुख दुख में जो आपका समास है द्वंद्व समास है, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही है। सत्रह है कि अग्नि का पर्यायवाची नहीं है, अग्नि का जो पर्यायवाची है अनिल जो होता है अग्नि का पर्यायवाची नहीं होता है। इसके अलावा अनल हुआ, पावक हुआ, ज्वाला हुआ, अग्नि का पर्यायवाची होता है। अभ्युदय का संधि विच्छेद आपको करना है कि अभ्युदय का संधि विच्छेद क्या होगा, तो इसका जो होता है अभिधन उदय होता है। अब उदय का संधि विच्छेद करेंगे तो अभिधन उदय, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है कि मधुर शब्द का पंचमी भक्ति एवं वचन एक वचन रूप बताना है कि इसका एक वचन रूप क्या होगा, तो इसका हो जाएगा मधुना। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए कि पटिस्थता धातु रूप का वचन और पुरुष के बारे में बताना है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका कि द्वितीय पुरुष है, मध्यम पुरुष है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, इसे आप याद कर लीजिएगा, पंडित प्रताप नारायण मिश्र लेखक हैं, तो किसके लेखक है, तो आपको बताना है, तो ये है भारतेंदु युग के, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। गुनाहों का देवता की रचना जो रचना की विधा है, तो गुनाहों की जो देवता एक उपन्यास है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए अगला है कि हंस पत्रिका के संपादक आपको बताना है कि हंस पत्रिका के जो संपादक है कौन है, तो ये है जयशंकर प्रसाद। कौन है, देखिए यहाँ पे हंस पत्रिका के जो संपादक है मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए कि कलम का सिपाही की विधा आपको बताना है कि कलम का सिपाही की जो विधा है क्या है आपका, तो ये है आपका जीवनी है, तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। लहरों का राजहंस के लेखक कौन है, तो लहरों के जो राजहंस के लेखक हैं मोहन राकेश हैं, तो देखिए यहाँ पे मोहन राकेश बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल एक हैं, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं जी हैं एक कवि हैं, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आकाशदीप के लेखक के बारे में बताना है कि आकाशदीप के लेखक कौन है, तो जयशंकर प्रसाद जी हैं, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है। मैला आंचल के रचनाकार आपको बताना है, तो मैला आंचल के जो रचनाकार है फणीश्वरनाथ रेणु जी हैं, तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए आप, केशवदास काव्यधारा के कवि हैं, आपको केशवदास जी के बारे में बताना है, तो ये आपके रीतिबद्ध काव्यधारा है, यानी केशवदास जी है आपके रीतिबद्ध काव्यधारा के कवि हैं। तो अगला है रामचंद्रिका जो है रचना है, तो रामचंद्रिका जो है केशवदास जी की है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही है। करुण रस का स्थायी भाव बताना है, तो करुण रस का स्थायी भाव जो होता है शोक होता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। अगला है बारह नंबर के सोहत ओढ़े पीत पाट श्याम सलोने गात मनो नीलमणि शैल पर आता प्रयोग प्रभात, इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है, सी वाला ऑप्शन सही है। अगला देखिए आपका किरोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं? तो ये आप ये बताएं कि रोला छंद में टोटल चार चरण होते हैं, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है। अगला देखिए कि अधिग्रहण शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, तो इसमें क्या जुड़ा है? अधि जुड़ा है ना, तो इसमें इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि अधिग्रहण शब्द में प्रयुक्त जो उपसर्ग है आपका अधि है। प्रत्येक कितने भेद होते हैं? तो प्रत्येक के दो भेद होते हैं, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही है। तिरंगा में कौन सा समास होता है? तो अभी बताएं कि तिराहा पूछे और चौराहा पूछे या तीन रंगों तिरंगा पूछ दे या त्रिवेणी पूछ दे कि इसमें कौन सा समास है, तो हमेशा इसमें द्विगु समास होता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। ठीक है, देखिए संधि यहाँ पे देखना है कि प्रत्येक शब्द में कौन सी संधि है, तो आधा त आने के कारण यहाँ पे कौन सी संधि होगा? तो यण संधि होगा, तो ऑप्शन बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। खीर का तत्सम क्या होता है? तो खीर का जो तत्सम होता है क्षीर, क्षीर होता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। नद्य शब्द का आपको वचन बताना है और विभक्ति बताना है, तो इसमें जो होता है नद्य में जो आपका वचन देखा जाए तो आपका एक वचन होता है, विभक्ति देखा जाए तो आपका चतुर्थ विभक्ति होता है। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। हसितथा धातु का वचन बताना है और पुरुष बताना है कि हसितथा धातु का वचन कौन सा है और पुरुष कौन सा है। इसमें जो होता है आपका द्विवचन होता है और मध्यम पुरुष होता है। इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है। ठीक है, अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आप ये आपका लास्ट 20 क्वेश्चन बता, बचा है, आपको टोटल कहे थे कि 140 क्वेश्चन कराएंगे, 140 क्वेश्चन में से सिर्फ 20 क्वेश्चन और बचे हैं, इसको भी आप जरूर देख लीजिए। सिर्फ आपको एक रिवीजन टाइप करा है कि आप लास्ट समय में बोर्ड एग्जाम देने से पहले आप इसको सिर्फ देख लेंगे 140 क्वेश्चन, तो इसी में से आपके मैक्सिमम क्वेश्चन बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिल जाएगा। आपको देखिए पहला क्वेश्चन इसमें से है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के लेखक है, तो ये आप सभी को पता है कि शुक्ल आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं, शुक्ल युग के लेखक है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही है। यहाँ पे देखिए आपको गबन की विधा बताना है कि गबन क्या है, तो गबन आपका क्या है, ये कई बार प्रश्न आ चुका है आपका, एक उपन्यास है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है। कंकाल के लेखक कौन है, तो कंकाल के लेखक जो है आप सभी को याद हो गया होगा कि जयशंकर प्रसाद जी हैं कंकाल के लेखक, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है।
कलम का सिपाही कृति है, आपको बताना है कि जो कलम का सिपाही है किसकी कृति है, तो ये आपका अमृत राय की है। तो कलम का सिपाही किसकी कृति है, तो अमृत राय की। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही है। शुक्ल युग की समय अवधि मानी जाती है, तो ये प्रश्न भी तो आपको रटा गया होगा कि शुक्ल युग की जो समय अवधि मानी जाती है उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ तिरालीस, ठीक है, तो उन्नीस सौ अड़तीस ना, यानी कि उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ अड़तीस तक के बीच का समय जो होता है शुक्ल युग का माना जाता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। अगला देखिए कि साकेत रचना है, आपको बताना है कि साकेत जो है किसकी रचना है, तो ये है आपकी मैथिली शरण गुप्त की। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही है। महादेवी वर्मा कवित्री है, तो महादेवी वर्मा किसकी कवित्री है, तो ये है आपकी छायावादी युग की। इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि महादेवी वर्मा जी छायावादी युग की एक कवित्री है। गंगा लहरी रचना है, तो आपको बताना है गंगा लहरी किसकी रचना है, तो ये है आपके पद्माकर के। तो गंगा लहरी जो है पद्माकर की रचना है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आप देखिए कि आधुनिक काल की समय अवधि मानी जाती है, तो अठारह ईस्वी से लेकर अब तक का जो समय होता है आधुनिक काल की समय अवधि मानी जाती है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही है। महादेवी वर्मा की रचना आपको बताना कि इसमें से कौन सी नहीं है, तो महादेवी वर्मा की जो रचना है आपकी युगांत जो है महादेवी वर्मा की रचना नहीं है। इसके अलावा देखेंगे तो निहार हुआ, सांध्य गीत हुआ, दीपशिखा, ये महादेवी वर्मा की रचना है। हास्य रस का स्थायी भाव बताना है, तो हास्य रस का स्थायी भाव हास होता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। पीपर पात सरिस मंडोला में उपर्युक्त अलंकार बताना है कि इसमें आपका अलंकार कौन सा है, तो पीपर पात सरिस मंडोला में आपको उपमा अलंकार है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। सोरठा छंद में चरणों की संख्या कितना है, तो आप सभी को कई बार ये प्रश्न बता चुके हैं कि चाहे रोला पूछे चाहे सोरठा पूछे उसमें चरणों की संख्या हमेशा चार ही होता है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। उपदेश शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, तो इसमें क्या जुड़ा है, आपका उप जुड़ा है, तो इसमें कौन सा उपसर्ग है, उप है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है। प्रत्येक के कितने भेद भेद होते हैं, तो प्रत्येक के टोटल दो भेद होते हैं, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही है। हानि और लाभ में समास बताना है, तो हानि और लाभ में आपका जो समास होता है द्वंद्व समास होता है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही है आपका। अगला प्रश्न देखिए आप कि मछली का पर्यायवाची बताना है, तो मछली का पर्यायवाची आपका मीन होता है, तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। यद्यपि में कौन सी संधि है, तो यद्यपि जो होता है आपका बताएं कि आधा यर है, आधा तर है, आधा वर है। यदि इसमें आपकी संधि पूछता है तो इसमें जो संधि होता है यर संधि होता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है। मधु शब्द का द्वितीय विभक्ति बहुवचन रूप बताना है कि इसका द्वितीय विभक्ति में बहुवचन रूप यदि देखा जाए तो क्या होगा, तो ये होगा मधुनी होता है, इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, तो सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
पठताम धातु का वचन बताना, पुरुष बताना है कि पठताम धातु का वचन और पुरुष कौन सा है। तो पठताम में आपका द्विवचन होता है, ठीक है। बहु द्विवचन, तो द्विवचन देखिए आपका दिया किसमें है, तो यहीं पे दिया है द्विवचन, और इसमें भी तो यहाँ पे आपका द्विवचन होता है, ये प्रथम पुरुष होता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि पठताम धातु का वचन एवं पुरुष देखा जाए तो प्रथम एवं द्विवचन होता है। तो देखिए यहाँ पे टोटल 140 क्वेश्चन आपको कराए हैं, आपको समझ में नहीं आया होगा कि एक सौ एक सौ चालीस क्वेश्चन कैसे इतना जल्दी कंप्लीट हो गया। टोटल 140 क्वेश्चन कराए हैं, 20-20 का सेट था आपका, सात सेट था 20 का, 20-20 क्वेश्चन का, वही सातों सेट आपको 20-20 क्वेश्चन का कराए हैं। सा आप जोड़ लीजिए इसी तरह, तो प्रत्येक सेट में 20 क्वेश्चन, सात का गुणा कर लीजिए, सात दूना के चौदह, एक सौ चालीस क्वेश्चन आपको करा चुके हैं। आपको एक रिवीजन टाइप था, इसे आप बोर्ड एग्जाम में जाने से पहले भी आपको फास्ट करके देख लेते हैं, सिर्फ क्वेश्चन के आंसर देख के चले जाते हैं, और ये क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा तो उसको आप तुरंत सही कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।